Hello friends, welcome to HP Study Hub. I hope you all are doing well. Today is 20 November. तो चलिए देखते हैं 20 नवंबर के करंट अफेयर और Static GK के टॉप 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके आने वाले किसी भी एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज के इस लेक्चर को। स्पेस एक्स ने नासा के लिए पहली पूर्ण व्यावसायिक उड़ान से कितने अंतरिक्ष यात्रियों को अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन भेज दिया है? आपके ऑप्शन है सात, ऑप्शन बी दस, ऑप्शन सी चार या फिर ऑप्शन डी पाँच। तो फर्स्ट क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा, स्पेस एक्स ने हाल ही में नासा के अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन पर चार जो आपके यात्रियों को, अंतरिक्ष यात्रियों को भेजा है। तो अमेरिकी एरोनॉटिक्स कंपनी यानी कि स्पेस एक्स के रॉकेट से चार अंतरिक्ष यात्रियों जिन आपके जो जिनको भेजा है, आपका रवाना किया है अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन के लिए हाल ही में स्पेस एक्स ने। तो नासा के लिए स्पेस एक्स ने रूस पर निर्भरता खत्म कर दी है। तो इससे पहले फ्रेंड्स अंतरिक्ष पर यात्रियों को भेजने के लिए नासा हेल्प करता, हेल्प लेता था रूस के रॉकेट का, लेकिन रिसेंटली जो है वो नासा ने उसके ऊपर जो है निर्भरता खत्म कर दी है, क्योंकि स्पेस एक्स जो कंपनी है एक प्राइवेट कंपनी है, ठीक है, एक निजी कंपनी है और इसके जो संस्थापक है वो है एलन मस्क। और नासा का जो वास्तविक उद्देश्य एलन मस्क की कंपनी यानी कि स्पेस एक्स की मदद से ब्रह्मांड में मौजूद अन्य ग्रहों पर बस्ती बसाने के लिए काम करना है। तो फ्रेंड्स नासा के लिए जो है वो एक जो रूस के ऊपर उनकी निर्भरता थी उसको ख़त्म करते हुए स्पेस एक्स ने जो है रिसेंटली हाल ही में नासा के चार अंतरिक्ष यात्रियों को अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन पे भेजा है। ठीक है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसे याद रखें। और स्पेस एक्स के जो संस्थापक है वो है आपके एलन मस्क, ये भी आप याद रखें। और ये, ये आपकी एक प्राइवेट कंपनी है जो आपकी स्पेस में यानी कि स्पेस से रिलेटेड जो भी आपकी फ्लाइट्स रॉकेट जो लॉन्च करने होते हैं उसमें जो आपकी या कोई सैटेलाइट लॉन्च करना हो उसमें आपकी हेल्प करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर टू, हाल ही में किस राज्य सरकार ने फर्जी जाति प्रमाण पत्र रखने वाले सभी कर्मचारियों को बर्खास्त करने का निर्देश दिया है? आपका ऑप्शन है Jharkhand, option B Chhattisgarh, option C Bihar या फिर ऑप्शन डी पंजाब। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा, हाल ही में ऐसा जो अच्छा स्टेप बोलेंगे आप इसे, ये किया है छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा। तो छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने एक बार फिर फर्जी जाति प्रमाण पत्र के आधार पर कार्यरत शासकीय सेवकों को सेवा से बर्खास्त करने का निर्देश दिया है। तो मुख्यमंत्री ने कहा है कि फर्जी जाति प्रमाण पत्र रखने वाले ऐसे शासकीय सेवकों को जिन्हें न्यायालय से स्थगन आदेश नहीं मिला है उन्हें सेवा से तत्काल बर्खास्त किया जाए। मुख्यमंत्री ने कहा है स्थगन आदेश वाले मामलों में महाधिवक्ता छत्तीसगढ़ के माध्यम से शीघ्र सुनवाई करने के लिए उच्च न्यायालय से अनुरोध किया जाएगा। तो जो स्टेट के एडवोकेट जनरल होते हैं, ठीक है, उनकी हेल्प लेके जो मुख्यमंत्री जो है छत्तीसगढ़ के, वो ऐसे जो केस हैं जहाँ पे आपके फर्जी डॉक्यूमेंट से रिलेटेड किसी की सर्विस रुकी हुई है, उनको जो है जल्दी से जल्दी सोल्व करने की भी बात यहाँ पे भूपेश बघेल ने की है, जो कि आपके सीएम है छत्तीसगढ़ के। फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था आपके लिए, आप इसे याद रखें। बिहार के सीएम है नीतीश कुमार, पंजाब के सीएम है आपके अमरिंदर सिंह, झारखंड के जो प्रेजेंट आपके सीएम है, आपने उसका नाम मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है फ्रेंड्स, झारखंड के सीएम का। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर थर्ड, अंतर्राष्ट्रीय छात्र दिवस यानी कि इंटरनेशनल स्टूडेंट डे निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? आपके ऑप्शन ए सतारह नवंबर, ऑप्शन बी दस जनवरी, ऑप्शन सी बारह मार्च या फिर ऑप्शन डी बीस जून। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए। तो हर साल जो इंटरनेशनल स्टूडेंट डे है वो सेलिब्रेट किया जाता है सतारह नवंबर को, और हजारों छात्र कार्यक्रम में इस दिन पूरे उत्साह के साथ भाग लेते हैं। और अंतर्राष्ट्रीय छात्र दिवस का इतिहास 28 अक्टूबर 1939 की घटना से जुड़ा है और दुनिया भर की कई यूनिवर्सिटियां सांस्कृतिक बहुलता और विविधता से प्रदर्शन के लिए इस मौके का इस्तेमाल करती हैं और काफ़ी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट भी है वो इस दिन को सेलिब्रेट करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, और बात करूँ इंडिया में, तो इंडिया में जो है नेशनल चिल्ड्रन डे जो होता है वो होता है आपका चौदह नवंबर को और इंटरनेशनल स्टूडेंट डे होता है आपका सतारह जनवरी को। ठीक है फ्रेंड्स, आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आप इसे याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें क्वेश्चन नंबर फोर, किस संगठन ने quick reaction surface to air missile यानी कि क्यू आर एस एम विकसित की है, जिसे हाल ही में खबरों में देखा गया? आपके ऑप्शन है DRDO, option B ISRO, option C both A and B या option D none of this. तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए, यानी कि डीआरडीओ ने डेवलप किया है आपका quick reaction surface to air missile को। ठीक है, तो हाल ही में डीआरडीओ द्वारा इनके डिफेंस रिसर्च डिपार्टमेंट ऑर्गेनाइजेशन द्वारा तैयार किया गया है quick reaction surface to air missile को, जो कि आपके स्वदेशी रूप से विकसित किया गया है इसको। और हाल ही में इस मिसाइल का समाचार में देखा गया क्योंकि इसका जो सफल परीक्षण है वो चांदीपुर स्टेज रेंज जो कि आपका लाइज करता है उड़ीसा के अंदर, वहाँ पे इसका किया गया। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे आप याद रखिए। डीआरडीओ के जो प्रेजेंट में भी चीफ है, ठीक है, हेड है, वो है आपके डी सतीश रेड्डी। ठीक है, डी सतीश रेड्डी, ये आप याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करूं, question number five, international court of justice किस देश में स्थित है? आपके ऑप्शन है फ्रांस, स्पेन, पोलैंड या फिर ऑप्शन डी नीदरलैंड। तो यूनाइटेड नेशन के अंदर आपका एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस। तो फ्रेंड्स, जो भी मुद्दे आपके अगर किन्हीं दो कंट्री के बीच में डिस्प्यूट है, ठीक है, तो उस डिस्प्यूट को सोल्व करने के लिए आपका इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो है वहाँ पे हेल्प करता है उन डिस्प्यूट को सोल्व करने के लिए। तो आपने उसकी लोकेशन बतानी है और ये यूनाइटेड नेशन की एक इंपॉर्टेंट जुडिशियल एजेंसी भी बोलते हैं इसे आप, ठीक है। तो इसको जो राइट आंसर होगा नीदरलैंड। नीदरलैंड में जो है आपका ये लोकेट करता है द हेग जो है जगह का नाम है, वहाँ पे द हेग एक सिटी है नीदरलैंड की फेमस, वहाँ पे ये लोकेट करता है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस। तो संयुक्त राष्ट्र की सर्वोच्च न्यायिक संस्था इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो है वो आपका हेग नीदरलैंड में आपका स्थित है। और हाल ही में ये इसलिए न्यूज़ में था क्योंकि इसके यहाँ पे जो चार वर्तमान जो प्रेजेंट में इसके नए मेंबर बने हैं वो बने आपके जापान, चीन, स्लोवाकिया और युगांडा। और ये पहले से इनको फिर से आपको यहाँ पे चुना गया है इन कंट्रियों को भी। तो जापान, चीन, स्लोवाकिया एंड युगांडा को भी हाल ही में इसको चुना गया है। और इसमें फ्रेंड जो न्याय, इसमें जो जजों की संख्या होती है वो आपके पंद्रह सदस्यीय विश्व न्यायालय देशों के बीच विवादों को निपटाने का प्रयास करता है। तो पंद्रह सदस्यीय एक आपका एक न्यायालय होता है जिसमें जो जितने भी वर्ल्ड लेवल के डिस्प्यूट होते हैं उसे निपटाने के यहाँ पे प्रयास किए जाते हैं। और रिसेंटली लास्ट ईयर जो है इंडिया के जज जो है यहाँ पे फिर से रिइलेक्ट हुए थे। तो आपने मुझे उस जज का नाम बताना है, वो कौन से जज थे जिन्होंने आपका रीइलेक्ट किया गया है the international court of justice में। ठीक है, आपने मुझे उस जज का नाम बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें क्वेश्चन नंबर सिक्स, लिंगराज मंदिर किस प्रदेश में स्थित है, किस प्रदेश में है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और काफी इंपॉर्टेंट टेम्पल भी है ये लिंगराज भगवान भोलेनाथ का। अब क्वेश्चन है उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश या फिर कर्नाटका। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए, उड़ीसा। तो उड़ीसा में लिंगराज मंदिर की जो मंदिर है वो लोकेट करता है जो उड़ीसा की राजधानी है भुवनेश्वर में, और इसे जजति केशरी ने बनवाया था और ये ग्यारहवीं सदी में बनाया गया, लेकिन फिर भी इसे कुछ हिस्से जो है आपके लगभग चौदह सौ साल पुराने हैं। ठीक है, तो लिंगराज का जो फेमस टेम्पल है वो आपका उड़ीसा में। ठीक है, उड़ीसा की कैपिटल आपकी भुवनेश्वर। उड़ी-, उड़ीसा के जो प्रेजेंट के सीएम है, चीफ मिनिस्टर है, वो है आपके नवीन पटनायक। क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित में वीणा कौन बजाता था? तो आपको गिवन ऑप्शन दिए हुए हैं, चारों के चारों ऑप्शन आपके मुगल डायनेस्टी से रिलेटेड हैं। ठीक है, तो आपने मुझे बताना इनमें से कौन सा मुगल किंग था या राजा था जो वीणा बजाता था। आपके ऑप्शन है अकबर, जहांगीर, शाहजहां या फिर ऑप्शन डी औरंगजेब। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी औरंगजेब। औरंगजेब एक कुशल वीणा वादक था, हालांकि उसने अपने राज्य में संगीत पर प्रतिबंध लगा दिया था, लेकिन फिर भी जो औरंगजेब था वो आपका वीणा बजाता था। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बार एग्जाम में पूछा गया है। जो वीणा बजाता था मुगल एम्पायर में वो था आपका औरंगजेब। नेक्स्ट में बात करें क्वेश्चन नंबर एट, ये आपका पॉलिटी से क्वेश्चन है और काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत लोकसभा में अनुसूचित जातियों और जनजातियों के लिए आरक्षण दिया गया है? तो किस आर्टिकल के अंदर बात की गई है जो रिजर्वेशन दी जाती है शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब को? आपके ऑप्शन है आर्टिकल 330, आर्टिकल 332, आर्टिकल 222 या फिर आर्टिकल डी। आपको ऑप्शन डी आर्टिकल 345। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए, यानी कि आर्टिकल 330 के अंदर बात की गई है फ्रेंड्स आपके कि लोकसभा में अनुसूचित जातियों और जनजातियों के लिए आरक्षण देने की बात हुई है आर्टिकल 330 के अंदर। काफी इंपॉर्टेंट, आप इसे याद रखें।
नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें क्वेश्चन नंबर नाइन, भारतीय संविधान में संशोधन का प्रस्ताव किस देश के संविधान से लिया गया है? तो फ्रेंड्स जो अमेंडमेंट होता है हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, ठीक है, तो वो जो आपका अमेंडमेंट करने का प्रोसीजर है वो हमने किस कंट्री से लिया है? आपके ऑप्शन है जर्मनी से, आपके ऑप्शन बी साउथ दक्षिण अफ्रीका से, ऑप्शन सी स्पेन से या फिर ऑप्शन डी इटली से। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर नाइन का वो होगा ऑप्शन बी दक्षिण अफ्रीका से, यानी कि साउथ अफ्रीका से हमने अपने क्वेश्चन के अंदर अमेंडमेंट करने का जो पावर है वो ली है दक्षिण अफ्रीका से। जर्मनी की कैपिटल की बात करें फ्रेंड्स तो वो मिलेगी आपको बर्लिन में। दक्षिण अफ्रीका की कैपिटल मिलेगी आपको, इसकी तीन कैपिटल हैं, ठीक है, और इसकी कैपिटल है आपकी जोहान्सबर्ग, प्रिटोरिया, ठीक है फ्रेंड्स। स्पेन की बात करें तो स्पेन की जो कैपिटल है वो आपकी, स्पेन की कैपिटल फ्रेंड्स आपने मुझे कमेंट बॉक्स में बतानी है, ठीक है, स्पेन की कैपिटल मुझे कमेंट बॉक्स में बतानी है, ठीक है, आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इटली की कैपिटल की बात करें वो मिलेगी आपको रोम में, इटली की कैपिटल है रोम में, ठीक है। तो स्पेन की कैपिटल आपने मुझे कमेंट बॉक्स में बतानी है। चलो फ्रेंड्स मैं बता देता हूँ आपको, स्पेन की जो कैपिटल है वो आपकी मैड्रिड में, ठीक है, मैड्रिड में है स्पेन की कैपिटल। नेक्स्ट बात करें क्वेश्चन नंबर टेन और आज का ये आपका लास्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी नदी अमरकंटक से निकलती है? तो अमरकंटक की चोटियां शायद आपने सुनी होगी, तो आपने मुझे बताना इनमें से कौन सी नदी अमरकंटक से निकलती है। आपके ऑप्शन है बेतवा, माही, नर्मदा या फिर ऑप्शन डी ताप्ती। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा option A, sorry D C Narmada. तो नर्मदा जो रिवर है वो आपकी मध्य प्रदेश में अमरकंटक पहाड़ियों से निकलती है। ताप्ती रिवर की बात करें तो ये निकलती है आपकी मध्य प्रदेश के बैतूल जिले से सतपुड़ा श्रेणी से, ठीक है, और बेतवा नदी विंध्य श्रेणी से निकलती है और ये यमुना की सहायक नदी है। तो ये जो है ट्रिब्यूटरी है आपकी बेतवा नदी किसकी, यमुना रिवर की, ठीक है। तो आज के इस लेक्चर में हमने देखे 20 नवंबर के करंट अफेयर और टॉप Static GK के टॉप टेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर फ्रेंड्स आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram channel HP Study Hub को ज्वाइन कर सकते हैं। आपको वहाँ पर हमारे सभी लेक्चर्स की जो पीडीएफ है वो आपको मिल जाएगी, ठीक फ्रेंड्स। अगर अभी तक फ्रेंड्स आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब करें ताकि, और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि इस चैनल से रिलेटेड कोई भी वीडियो और नोटिफिकेशन को आप मिस ना करें। तो तब तक फ्रेंड्स मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में। अपना ख्याल रखें, सेफ रहें, धन्यवाद।